Kirsham के बेहतरीन बायो प्रोडक्ट के बारे में जानेंगे। अगर हम इन Galway kirsham के बायो प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करें तो हमारी फसल को क्या-क्या फायदे होंगे। Galway kirsham के बायो प्रोडक्ट्स पर्यावरण के अनुकूल हैं। Galway kirsham product का इस्तेमाल अपनी जमीन या फसल में करते हैं तो इनका किसी पक्षी, जानवर या अन्य किसी जीव पर बुरा प्रभाव नहीं पड़ता। दूसरा फायदा कम लागत का है। हमारे प्रोडक्ट्स फसल से ज्यादा मिट्टी पर काम करते हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए अगर एक माँ स्वस्थ होती है तो बच्चा भी स्वस्थ होता है। इसी तरह हमारी मिट्टी अगर स्वस्थ होगी तो हमारी फसल भी बेहतर होगी। Galway kirsham के बायो प्रोडक्ट्स को आप सभी फसलों में उपयोग कर सकते हैं, सिर्फ मशरूम को छोड़कर। हमारे प्रोडक्ट का लंबा और स्थायी परिणाम होता है, यानी कि हम अपने प्रोडक्ट्स को जब भी अपनी फसल में इस्तेमाल करते हैं तो उसका रिजल्ट घटता नहीं बल्कि धीरे-धीरे बढ़ता है, क्योंकि ये जो छोटे-छोटे जीव हैं जो हमारे प्रोडक्ट में मौजूद हैं वो धीरे-धीरे करके अपनी संख्या को बढ़ाते हैं। जब हम अपने Galway kirsham के बायो प्रोडक्ट्स को जमीन में इस्तेमाल करते हैं तो हमारे इन प्रोडक्ट्स के अंदर मौजूद जीव अपनी संख्या को 3 से 5 दिनों के अंदर 2 गुना कर लेते हैं, आगे उसको 4 गुना फिर 8 गुना कर लेते हैं। Galway kirsham के बायो प्रोडक्ट्स का असर बढ़ता चला जाता है क्योंकि यह एक जीवित जीवाणु से बना हुआ है। आप Galway kirsham के बायो प्रोडक्ट्स को देखेंगे तो उस पर कोई भी खतरनाक जहर वाला निशान मौजूद नहीं है। इसका मतलब इसके अंदर किसी भी प्रकार का कोई हानिकारक जहर इस्तेमाल नहीं किया गया है। Galway kirsham के बायो प्रोडक्ट्स नोका सर्टिफाइड है। नोका सर्टिफाइड का मतलब है ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन यानी कि हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो ऑर्गेनिक सर्टिफाइड हैं।
नेचुरल एग्रो,
Galway kirsham के जो बायो प्रोडक्ट्स हैं वो सालों साल तक प्रभावी हैं। अगर हम उसको लगातार इस्तेमाल करते हैं तो एक छमाही के बाद दूसरे छमाही में उसका प्रभाव लगातार बढ़ता जाता है। दोस्तों, हमारे प्रोडक्ट्स जमीन में जाकर उन सारी समस्याओं को दूर करता है जिससे कि एक पौधे की उपज यानी कि उसका फुटाव कम हो जाता है। अभी तक आपने जो समझा, मैं आपसे उससे संबंधित कुछ प्रश्न पूछता हूं। तो पहला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न, चौथा प्रश्न, पांचवा प्रश्न, छठा प्रश्न, सातवां प्रश्न।
Galway kirsham का पहला product G Derma plus extreme control है। ये एक बेहतरीन प्रोडक्ट है जो कि एक लीटर की बोतल में मौजूद है और यह फफूंदी की बीमारी को रोकने में सहायक है। जी डर्मा प्लस खुद भी एक शक्तिशाली फफूंदी से बना हुआ है। जी डर्मा प्लस यानी कि ट्राइकोडर्मा के फायदे के बारे में बात करें, हमारा ट्राइकोडर्मा एक प्रबल परजीवी है और एक शक्तिशाली फफूंदी है जो कि दूसरी फफूंदी जो बीमारी पैदा करती है उसका नाश करने में सहायक है। ये कई तरह के रोगों की रोकथाम करने में सहायक है, जैसे कि जड़ का रोग, बीज का रोग, मिट्टी जनित रोग, पत्ते का रोग, फलों का रोग, इन सभी की रोकथाम में यह सहायक है। जी डर्मा प्लस मिट्टी की उर्वरकता को बढ़ाता है, मिट्टी के पीएच स्तर को सामान्य रखने में मदद करता है। तो इस बेहतरीन प्रोडक्ट को कैसे इस्तेमाल किया जाता है उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, इसकी उपचार विधि बहुत ही आसान और सरल है। मैं आपको सबसे पहले बीज पौध के उपचार के बारे में बताता हूं। 10 मिलीलीटर जी डर्मा प्लस लेकर 1 लीटर पानी में घोलकर 1 किलोग्राम बीज को उसमें भिगो दें तथा उसे 30 मिनट तक भिगो कर रखें। इसके बाद उन बीजों को उसमें से निकाल लें और उसके बाद उसको छाया में सुखाएंगे। सुखाने के बाद अपनी जमीन में उसकी बुआई कर देंगे। बीज का आकार गेहूं या गेहूं से छोटा है तो हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। मिर्च, प्याज, जीरा, गेहूं के बीज जैसे बीजों के अंदर हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। उसके लिए सीधा हम 10 मिलीलीटर जी डर्मा प्लस लेंगे, 1 किलो बीज लेंगे और उसे मिला करके 30 मिनट तक रखेंगे। फिर उसको छाया में सुखाएंगे। छोटे-छोटे टुकड़े जैसे गुलाब की टहनियां, गन्ने के टुकड़े, आम की टहनियों को हम कलम कहते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम कलम सेट उपचार के बारे में बात करेंगे। इसके लिए 125 से 250 एम एल जी डर्मा प्लस लेंगे और 60 लीटर से 80 लीटर तक पानी लेंगे, उसको उसमें घोल लेंगे। उसके बाद 2 कुंतल गन्ने का बीज लेंगे, उसको 30 मिनट तक भिगो कर रखेंगे और भिगोने के बाद उसकी बुआई कर देंगे। उस घोल में से गन्ने को निकालने के बाद जो पानी बचेगा उसको ले जाकर उस गन्ने के खेत में छिड़काव कर देंगे। कलम सेट उपचार में जी डर्मा प्लस और पानी का घोल बनाने के लिए हम अपनी जमीन में ऐसा कोई कोना देखेंगे या पानी की जो नालियां होती हैं उस नाली में एक बांध लगाएंगे और फिर ठीक 1 मीटर के बाद दूसरा बांध लगाएंगे और उसमें 60 से 80 लीटर पानी को इकट्ठा कर देंगे।
मिट्टी उपचार के लिए 100 एम एल जी डर्मा लेंगे और 10 किलोग्राम गोबर की खाद में मिलाएंगे। अगर आपके पास गोबर की खाद नहीं तो आप भुरभुरी मिट्टी इस्तेमाल में लाएंगे, यानी कि हल्की सूखी और हल्की गीली। अगर आपके पास मिट्टी भी नहीं तो आप राख का इस्तेमाल करें और आप चाहें तो वर्मी कंपोज यानी केचुए की खाद में भी मिला सकते हैं और पौधों की जड़ों में बुरकाव करें। एक लीटर की बोतल को आप एक एकड़ में इस्तेमाल करेंगे। आपकी फसल बड़ी हो गई हो तो सीधा जड़ों में भी डाल सकते हैं। नोट करिए कि गोबर की खाद एक साल पुरानी होनी चाहिए। अब मैं आपको बताता हूं स्प्रे करने की विधि। पांच मिलीलीटर से लेकर सात मिलीलीटर तक, जो कि पांच मिलीलीटर से कम ना हो और सात मिलीलीटर से ज्यादा ना हो, उसको एक लीटर पानी के हिसाब से मिलाएंगे। दूसरी विधि, डेढ़ सौ लीटर पानी में एक लीटर जी डर्मा को मिक्स करेंगे और एक एकड़ में स्प्रे करेंगे। स्प्रे करने का सही समय सुबह या शाम है। तेज धूप या बरसात में कभी भी स्प्रे नहीं करना चाहिए। नारियल के पेड़ों में स्प्रे करना हो तो इसके लिए 10 से 12 मिलीलीटर जी डर्मा लेंगे और एक लीटर पानी में इसे मिलाएंगे और उस पेड़ पर छिड़काव कर देंगे। एक बात का ध्यान रखें, एक बार बोतल को खोलने के बाद जी डर्मा प्लस को 10 दिनों के अंदर पूरी तरह से इस्तेमाल में ले लेना है। हमारे प्रोडक्ट की एक्सपायरी डेट 24 महीने तक की है। अभी तक आपने जो समझा, मैं आपसे उससे संबंधित कुछ प्रश्न पूछता हूं। तो पहला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न। Galway kirsham का दूसरा बेहतरीन प्रोडक्ट है जी सूडो प्लस एक्सट्रीम केयर। ये प्रोडक्ट हमारी फसल को बैक्टीरिया की वजह से होने वाली बीमारियों से बचाने में सहायक है। हमारा यह दूसरा प्रोडक्ट भी एक लीटर की बोतल में आता है। ये शक्तिशाली बैक्टीरिया से मिलकर बनाया गया है और हमारी फसल को विभिन्न विभिन्न तरीके की बीमारियों में मिट्टी के अंदर बैक्टीरिया की वजह से होने वाले रोगों की रोकथाम में सहायक है। यह मिट्टी की उर्वरकता को सुधारता है और हमारी मिट्टी के पीएच मान को सामान्य बनाए रखने में मदद करता है। प्रयोग करने की विधि, चार से पांच मिलीलीटर जी सूडो प्लस तथा एक लीटर पानी लेना है। हमें बीज की मात्रा एक किलोग्राम रखनी है। बीज को कम से कम तीस मिनट तक भिगोएंगे, फिर उसके बाद उसे उस घोल में से निकालकर छाया में सुखाएंगे। उसके बाद उस बीज की बुआई कर देंगे।
अगर बीज का आकार गेहूं या गेहूं से छोटा है तो आप वहां पर पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर हमने जी डर्मा प्लस से बीज का उपचार किया है तो हमें जी सूडो प्लस से बीज का उपचार करने की आवश्यकता नहीं है। मिट्टी उपचार के लिए 250 मिलीलीटर जू सूडो प्लस लेना है और 100 किलोग्राम गोबर की खाद लेनी है। गोबर की खाद एक साल पुरानी होनी चाहिए। अगर गोबर की खाद नहीं तो हम भुरभुरी मिट्टी लेंगे, मिट्टी नहीं है तो हम राख का इस्तेमाल करेंगे। एक लीटर के जी सूडो प्लस का इस्तेमाल हम एक एकड़ में करेंगे और पौधों की जड़ों में बुरकाव करें। दोस्तों, स्प्रे करने की विधि, जी सूडो प्लस 2 मिलीलीटर से लेकर 7 मिलीलीटर यानी कि 2 मिलीलीटर से कम ना हो और 7 मिलीलीटर से ज्यादा ना हो, उसको 1 लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करें। 150 लीटर पानी में 1 लीटर जू सूडो प्लस की बोतल घोलेंगे और 1 एकड़ में उसका स्प्रे करेंगे। किसान भाई अगर इसका दोबारा स्प्रे करना चाहते हैं तो 10 दिन के बाद दोबारा भी स्प्रे कर सकते हैं। जी सूडो प्लस वातावरण के अनुकूल है, मनुष्य, पशु पक्षी या जानवरों पर कोई बुरा प्रभाव नहीं डालता है। इसके बोतल की जो आयु है, अगर ये सील पैक है तो आप इसको 24 महीने तक रख सकते हैं। अगर हम प्रोडक्ट को एक बार खोल दें तो इसे 10 दिन के अंदर इस्तेमाल कर लेना चाहिए। अभी तक आपने जो समझा, मैं आपसे उससे संबंधित कुछ प्रश्न पूछता हूं। तो पहला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न, चौथा प्रश्न, पांचवा प्रश्न, छठा प्रश्न, सातवां प्रश्न। हमारा तीसरा प्रोडक्ट है G N P K bio fertiliser. हमारा जी एन पी के 1 लीटर की बोतल में आता है। ये 3 प्रकार के जीवित जीवाणुओं से मिलकर बनाया गया है, जिनका काम पौधों या मिट्टी के अंदर जाकर लगातार नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का निर्माण करना है। जी एन पी के जैव उर्वरक के तौर पर एक बेहतरीन विकल्प है। प्राकृतिक तरीके से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटैश प्रदान करता है। हमारी मिट्टी में मौजूद रासायनिक उर्वरकों के प्रभाव को कम करने में भी सहायक है। मिट्टी की उर्वरकता को सुधारता है, फसल को स्वस्थ बनाने में सहायक है और बेहतर उपज को बढ़ावा देने में सहायक है।
मिट्टी का उपचार ऐसे करना है कि 250 मिलीलीटर GNPK लेंगे और 100 किलोग्राम गोबर की खाद लेंगे, जो कि एक साल पुरानी होनी चाहिए। अगर गोबर की खाद नहीं तो राख लेंगे, राख नहीं है तो भुरभुरी मिट्टी लेंगे या वर्मी कंपोज यानी कि केचुए की खाद लेंगे। एक लीटर की बोतल को हम एक एकड़ में इस्तेमाल करेंगे। दूसरी स्प्रे करने की विधि, स्प्रे के लिए 2 मिलीलीटर GNPK एक लीटर पानी में घोलेंगे और उसका स्प्रे करेंगे, या 150 लीटर पानी के अंदर एक लीटर GNPK को मिलाएंगे और उसका घोल बनाएंगे। इसको एक एकड़ एरिया में इस्तेमाल करना है। स्प्रे करने का सही समय सुबह या शाम होता है। GNPK का एक्सपायरी डेट 24 महीने का होता है। प्रोडक्ट खोलने के बाद 10 दिन के अंदर हमें इसको इस्तेमाल कर लेना चाहिए। यह वातावरण के अनुकूल है। मनुष्य, पक्षी और जानवरों पर कोई बुरा प्रभाव नहीं डालता है। अभी तक आपने जो समझा, मैं आपसे उससे संबंधित कुछ प्रश्न पूछता हूं। तो पहला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न, चौथा प्रश्न, पांचवा प्रश्न। Galway kirsham का अगला bio product GC extreme power है। यह प्रोडक्ट 10 किलोग्राम की एक बाल्टी में आता है, जो कि दानेदार प्रोडक्ट है। जीसी पावर, जिसमें सी का मतलब समुद्र और पावर का मतलब ताकत, यानी कि एक ऐसी ताकत जो कि समुद्र से निकाली गई है। यह प्रोडक्ट पूरी तरह से बायो है। इसमें किसी भी प्रकार का हानिकारक रासायनिक केमिकल इस्तेमाल नहीं किया गया है। इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए समुद्री शैवाल, जो कि समुद्र के अंदर उगने वाली एक घास होती है, उस शैवाल का नाम एस्कोफाइलम नोडोसम है, जिसके सत्व यानी कि उसमें से उसका अर्क निकाल करके इस प्रोडक्ट को तैयार किया गया है। जब हमारे किसान भाई इसे इस्तेमाल करेंगे तो उन्हें कई प्रकार के फायदे मिलेंगे। जमीन को जो पोषक तत्व चाहिए वो सब इसके अंदर मौजूद हैं। पौधे के लिए आवश्यक पोषक तत्व और वृद्धि हार्मोन युक्त यानी कि पौधों को पोषक तत्व देता है और वृद्धि यानी कि पौधों की लंबाई में सहायक है। पौधों की जड़ों को शक्तिशाली बनाता है और उन्हें गहराई तक लेकर जाता है, जिससे कि हमारा पौधा गिरता नहीं है। मिट्टी की धारण क्षमता को बढ़ाता है, फसल को स्वस्थ बनाने में मदद करता है और बेहतर उपज में सहायक है।
10 किलोग्राम जीसी पावर की एक बाल्टी को आप एक एकड़ भूमि में सिंचाई से पहले या सिंचाई के बाद इस्तेमाल करेंगे। आप इसका इस्तेमाल सुबह, दोपहर, शाम कभी भी कर सकते हैं। साथ ही आप इसको यूरिया, डीएपी, केमिकल के साथ भी मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। बस ध्यान रखें, आपके खेतों में या जमीन में नमी होना जरूरी है। आप इसको अपनी फसल में एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार तक इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको 24 महीने तक इस्तेमाल कर सकते हैं। खोलने के बाद भी आप इसको आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी तक आपने जो समझा, मैं आपसे उससे संबंधित कुछ प्रश्न पूछता हूं। तो पहला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न, चौथा प्रश्न, पांचवा प्रश्न, छठा प्रश्न। अगला प्रोडक्ट जिसका नाम जीवैम माइकोराइजा बायो फर्टिलाइजर है, जो कि 4 किलोग्राम के बैग में उपलब्ध है। यह एक बुनियादी बायो फर्टिलाइजर के आधार पर काम करता है। यह पौधों की जड़ों में सहजीवी की तरह वास करके उनके फैलाव को बढ़ाता है, जिससे पौधों को अधिक मात्रा में मिट्टी से पोषक तत्व प्राप्त होते हैं। ये मिट्टी की संरचना को सुधारता है, प्रकाश संश्लेषण को बढ़ाता है, तथा पोषक तत्वों को स्थानांतरित करता है।
सूक्ष्म अति सूक्ष्म
ये दानेदार प्रोडक्ट के रूप में मौजूद है। इस सहजीवी फफूंदी का कैरियर वेंटोनाइट सॉइल या ग्रेनुअल है। अब बात करते हैं कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है। आप इसका इस्तेमाल कपास, गेहूं, धान, गन्ना, सरसों, प्याज, सभी सब्जियों तथा बागवानी वाली फसलों में 8 से 10 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करना है। अगर आपको इसका इस्तेमाल नर्सरी के लिए करना है तो 5 से 10 ग्राम प्रति पौधा के हिसाब से इसका इस्तेमाल करें। फूलों एवं फलों की बुआई के लिए 50 से 100 ग्राम प्रति पौधे के हिसाब से प्रयोग करें। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इस प्रोडक्ट की मात्रा का इस्तेमाल पेड़ पौधों के आकार के हिसाब से हो। जीवैम को रासायनिक उर्वरक के साथ भी मिलाकर इस्तेमाल किया जा सकता है। प्रोडक्ट को हमें 36 महीने के अंदर इस्तेमाल कर लेना चाहिए। अभी तक आपने जो समझा, मैं आपसे उससे संबंधित कुछ प्रश्न पूछता हूं। तो पहला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न, चौथा प्रश्न, पांचवा प्रश्न, तो दोस्तों, ये रहे हमारे Galway kirsham के पांच बेहतरीन प्रोडक्ट्स, जिनसे अगर किसान जैविक खेती करता है ये प्रोडक्ट उसके लिए फायदेमंद साबित होंगे। तो यहां पर दोस्तों आज का ये ट्रेनिंग सेशन खत्म होता है। धन्यवाद।